हमारी सरकार gujarat में बनेगी, तीन महीने के अंदर, तीन महीने के बाद जो आपका बिजली का बिल आएगा वो जीरो होगा। kejriwal की गारंटी है। हर परिवार को तीन सौ तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त देंगे और पुराना आपका जितना बकाया है बिजली का बिल वो सारा माफ कर देंगे। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? दोस्तों, आज एक पढ़ा लिखा नौजवान, अनपढ़ नौजवान, कम पढ़े लिखे हमारे बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं, उनके पास नौकरी नहीं है, सरकार कुछ नहीं करती। रोज देखो परीक्षा के पेपर फूट जाते हैं, पेपर लीक हो जाते हैं, जो पेपर देखो वो फूट जाता है। क्यों होता है? इनसे एक पेपर नहीं होता, सरकार चला रहे हैं, ये धर्मशाला चला रहे हैं, इनसे एक पेपर नहीं होता। जिस सरकार से, उसको तो इस्तीफा दे देना चाहिए, जिस सरकार से एक पेपर नहीं होता। तो दोस्तों, मैंने दिल्ली में पिछले पांच साल में बारह लाख बच्चों को रोजगार दिलवाया है, बारह लाख बच्चों को। वेबसाइट के ऊपर है, मैं झूठ नहीं बोल रहा, बारह लाख बच्चों को रोजगार दिलवाया है। मेरे को नौकरी दिलवानी आती है, मेरी नीयत भी साफ है, मैं बच्चों को रोजगार दिलवाना चाहता हूं, उनके घर में खुशियां देखना चाहता हूं। हमने gujarat के युवाओं को वादा किया है, हमारी सरकार बनेगी, हर बेरोजगार युवक को पांच साल में, पांच साल में हर बेरोजगार युवक को रोजगार दिलाएंगे और जब तक रोजगार नहीं मिलता तब तक तीन हजार रुपए महीने के हिसाब से बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये मेरे को खूब गालियां देते हैं, kejriwal कमीना है, kejriwal पैसे लुटाता है, kejriwal ये है, kejriwal वो है। मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मेरा तो आपके साथ इल्लू इल्लू का रिश्ता है। मैंने पूरी प्लानिंग करी है, महेश भाई के साथ बैठ के, गोपाल इटालिया के साथ, ईशुदान भाई के साथ, इंद्रानिल भाई, सबके साथ बैठ के मैंने प्लानिंग करी है। हम आपके लिए दस लाख सरकारी नौकरियों का इंतजाम करेंगे। दस लाख सरकारी नौकरियों का इंतजाम करेंगे, उसमें आदिवासी समाज को पूरा हक मिलेगा, उनको पूरा अपना कोटा मिलेगा।
इनके बस की बात नहीं है, ये हम ही कर सकते हैं। दस लाख सरकारी नौकरियों का इंतजाम करेंगे। दिल्ली में हमने स्कूल बहुत अच्छे बनाए। आदिवासी समाज आज पिछड़ा इस वजह से है क्योंकि उनको अच्छी शिक्षा नहीं मिली। मेरी गारंटी है, मैं खुद सुपरवाइज करूंगा, हर गांव में, आदिवासी समाज के हर गांव में एक शानदार, प्राइवेट से भी अच्छा सरकारी स्कूल बनाएंगे हर गांव के अंदर। आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देने की मेरी जिम्मेदारी है। हर गांव में एक अच्छा अस्पताल, अच्छा मोहल्ला क्लिनिक और जिले के अंदर अच्छा एक अस्पताल बनाएंगे। दिल्ली में हमने बहुत अच्छे अस्पताल बनाए हैं, दिल्ली में हमने बहुत अच्छे सरकारी अस्पताल। दिल्ली में दो करोड़ लोग रहते हैं। दिल्ली के अंदर मैंने ऐसी व्यवस्था कर दी, सरकारी अस्पताल बहुत अच्छे बना दिए, हर मोहल्ले में एक एक क्लिनिक खोल दिया और दिल्ली के दो करोड़ लोगों के लिए हमने सारा इलाज मुफ्त कर दिया। दवाइयां भी मुफ्त, टेस्ट भी मुफ्त, आपका ऑपरेशन कितना भी महंगे से महंगा ऑपरेशन हो वो भी मुफ्त। आपके लिए भी ये इंतजाम करेंगे, सारा इलाज मुफ्त। आपके लिए अच्छे अस्पताल बनाएंगे। अगर सरकारी अस्पताल में कोई नहीं हो सकता, आपको प्राइवेट से कराना पड़ेगा, वो भी मुफ्त होगा, सरकार उसका पैसा देगी। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? जितने हमारे आदिवासी समाज के लोग बेघर हैं, जितने बेघर हैं वो सबसे गरीब हैं, उनके घर पे छत, उनके सर पे छत नहीं है। सरकार उनको घर देगी, उनको एक फ्री में घर देगी, जितने आदिवासी समाज के लोग बेघर हैं। और हर गांव को एक पक्की सड़क के साथ जोड़ा जाएगा। ये सारी बातें मैंने छोटू भाई वसावा, महेश भाई से, सबके साथ मिलके हम लोगों ने बनाया है। मंजूर है आप लोगों को? दोस्तों, जैसे मैंने कहा, मैं फक्कड़ आदमी हूं, मेरे पास पैसे नहीं है चुनाव लड़ने के। चुनाव आपको लड़ना पड़ेगा, काम आपको करना पड़ेगा। तीन महीने रह गए, एक एक आदमी को अपने अपने गांव में जाके अब घर घर जाना है और सब लोगों को बोलना है कि एक एक वोट झाड़ू को पड़ना चाहिए।